Hello everybody, welcome to exam Soch पर। दोस्तों इस वीडियो में हम करेंगे भूगोल के टाॅप-100 क्वेश्चन। सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड और सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो बहुत ही शानदार जबरदस्त होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश के घास के मैदान पंपास कहलाते हैं? अर्जेंटीना के घास के मैदानों को पंपास कहा जाता है। अर्जेंटीना के घास के मैदान को पंपास कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिक्किम किस राज्य के साथ सीमा बनाता है? पश्चिम बंगाल राज्य के साथ सिक्किम अपनी सीमा बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के सबसे निकटतम तारा कौन है? सूर्य है। सूर्य पृथ्वी के सबसे निकटतम तारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे बड़ी रेखा कौन सी है? सबसे बड़ी रेखा कौन सी होती है? भूमध्य रेखा सबसे बड़ी रेखा होती है। भूमध्य रेखा सबसे बड़ी रेखा होती है। और भूमध्य रेखा भारत से कितनी दूरी पर है? 876 किलोमीटर की दूरी पर है। भूमध्य रेखा भारत से 876 किलोमीटर की दूरी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी नदियां मिलकर प्रयागराज में संगम बनाती हैं? गंगा, यमुना, सरस्वती नदियां मिलकर प्रयागराज में संगम बनाती हैं। गंगा, यमुना, सरस्वती नदियां मिलकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओनेगा झील किस देश में स्थित है? रूस में स्थित है दोस्तों, रूस देश में स्थित है ओनेगा झील। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? लोकटक झील बहुत ही फेमस झील है और ये मणिपुर राज्य में है। लोकटक झील कहाँ पर है? मणिपुर राज्य में है। और लोकटक झील पर दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है जिसका नाम है केबुल लामजाओ। केबुल लामजाओ आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। केबुल लामजाओ दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है और ये कहाँ पर है? लोकटक झील पर है, मणिपुर राज्य में। दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ मणिपुर में लोकटक झील पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? सबसे गहरी झील है बैकाल झील और ये रूस में है। बैकाल झील विश्व की सबसे गहरी झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमालय को कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में बांटा गया है दोस्तों। हिमालय को कुल तीन भागों में बांटा गया है। अगला क्वेश्चन, गतिमान एक्सप्रेस झांसी से किसको जोड़ती है? झांसी को हजरत निजामुद्दीन से जोड़ती है जो कि दिल्ली में स्थित है। गतिमान एक्सप्रेस झांसी को हजरत निजामुद्दीन से जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल के किस परत में सबसे कम घनत्व पाया जाता है? बहिर्मंडल में, एक्सोस्फीयर में सबसे कम घनत्व पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जंगली गधे कहाँ पाए जाते हैं? रन ऑफ कच्छ, कच्छ की खाड़ी में पाए जाते हैं जंगली गधे। और रन ऑफ कच्छ कहाँ पर है? गुजरात में है। रन ऑफ कच्छ कहाँ पर है? गुजरात में है। कच्छ की खाड़ी गुजरात में है और यहाँ पर जंगली गधे पाए जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ पर स्थित है? पोर्ट ब्लेयर में है, अंडमान के, अंडमान निकोबार के पोर्ट ब्लेयर में स्थित है महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान। Next question, Tuticorin thermal power plant कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु राज्य में है। तूतीकोरिन थर्मल पावर प्लांट कहाँ पर है? तमिलनाडु राज्य में है। अगला क्वेश्चन, एशिया महाद्वीप से बाहर स्थित सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? एकांकागुआ है और ये अर्जेंटीना में है। एकांकागुआ एशिया महाद्वीप से बाहर स्थित सबसे ऊंचा पर्वत है और एकांकागुआ दक्षिण अमेरिका में है। एकांकागुआ कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका में है। तो आप ये ज़रूर याद रखिएगा दोस्तों, एकांकागुआ दक्षिण अमेरिका में है, दक्षिण अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान किस देश के नज़दीक है? बांग्लादेश के नज़दीक है सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, यह बांग्लादेश के नज़दीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी खरीफ की फसलें हैं? मक्का, ज्वार, धान, बाजरा, गन्ना, सोयाबीन, या ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो खरीफ की फसलें, इसमें सारी की सारी खरीफ की फसलें हो जाएंगी। ऑप्शन नंबर डी ऊपर की सभी फसलें खरीफ की फसलें हैं। मक्का, ज्वार, धान, बाजरा, गन्ना, सोयाबीन, ये सारी फसलें खरीफ की फसलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नदियों के चट्टानों के दरारों एवं परतों से कौन सा खनिज निकलता है? फास्फोरस खनिज निकलता है। नदियों के चट्टानों के दरारों और परतों से फास्फोरस खनिज निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नासा द्वारा लॉन्च किया गया कौन सा उपग्रह है जो 5 जुलाई 2016 ईस्वी को बृहस्पति की कक्षा में सफलतापूर्वक प्रवेश किया था? जूनो उपग्रह है, जूनो उपग्रह है जो बृहस्पति की कक्षा में सफलतापूर्वक प्रवेश किया था 5 जुलाई 2016 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, हैदराबाद किस पठार पर स्थित है? हैदराबाद छोटा नागपुर पठार पर स्थित है दोस्तों, छोटा नागपुर पठार पर स्थित है हैदराबाद। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एम एस स्वामीनाथन किस क्षेत्र से संबंधित हैं? अनुवांशिकी विज्ञानी थे एम एस स्वामीनाथन, अनुवांशिकी विज्ञानी थे और एम एस स्वामीनाथन भारत में हरित क्रांति के जनक थे। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? अगर पूछा जाए हरित क्रांति के जनक कौन है भारत में, तो एम एस स्वामीनाथन है भारत में हरित क्रांति के जनक। और दुनिया में हरित क्रांति के जनक हैं नॉर्मन बोरलाग। अगला क्वेश्चन, रजत क्रांति का संबंध किससे है? अंडा और मुर्गियों के उत्पादन से है। रजत क्रांति का संबंध अंडा और मुर्गियों के उत्पादन से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदियां मिलकर सुंदरवन का डेल्टा, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है, बनाती हैं। यानी ऑप्शन नंबर डी ऊपर की सभी नदियां इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में रेल मार्गों का सबसे बड़ा जाल, सबसे बड़ा नेटवर्क किस राज्य में पाया जाता है? उत्तर प्रदेश राज्य में पाया जाता है। रेल मार्गों का सबसे बड़ा जाल उत्तर प्रदेश राज्य में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे बड़ी स्वर्ण उत्खनन की खान किस राज्य में स्थित है? होम स्टेक में है। संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे बड़ी सोना उत्खनन की खान होम स्टेक राज्य में है। अगला क्वेश्चन, एंडीज पर्वतमाला जो कि दक्षिण अमेरिका की सर्वोच्च पर्वत चोटी है का नाम क्या है? एकांकागुआ है। एकांकागुआ जो कि अर्जेंटीना में है, एंडीज पर्वतमाला की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व के अधिकांश पठारी भागों में किस व्यवसाय की प्रधानता पाई जाती है? उत्खनन की प्रधानता पाई जाती है। विश्व के अधिकांश पठारी भागों में उत्खनन व्यवसाय की प्रधानता पाई जाती है। अगला क्वेश्चन, मेसेटा का पठार कहाँ पर स्थित है? स्पेन और पुर्तगाल में है। मेसेटा का पठार स्पेन और पुर्तगाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कनाडियन नेशनल रेल मार्ग कहाँ से कहाँ तक जाता है? हैलीफैक्स से वैंकूवर तक जाता है। कनाडियन नेशनल रेल मार्ग हैलीफैक्स से वैंकूवर तक जाता है। अगला क्वेश्चन, 1981 ईस्वी में स्थापित भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ पर है? देहरादून में है। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय देहरादून उत्तराखंड राज्य में है। Next question, black hill, blue पर्वत, ग्रीन पर्वत नामक पहाड़ियाँ किस देश में स्थित हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित हैं। ब्लैक हिल, ब्लू पर्वत और ग्रीन ग्रीन पर्वत संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफ्रीका के उत्मासा आंतरिक केप ऑफ गुड होप की खोज का श्रेय किस नाविक को दिया जाता है? केप ऑफ गुड होप की खोज की थी बार्थोलोम्यो डियाज ने। अफ्रीका के उत्मासा आंतरिक की खोज बार्थोलोम्यो डियाज ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? अरब प्रायद्वीप विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है और अरब प्रायद्वीप का क्षेत्रफल कितना है? चौंतीस लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर है। चौंतीस लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर है अरब प्रायद्वीप का क्षेत्रफल, चौंतीस लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिनाब नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? बारालाचा दर्रे के निकट से है। चिनाब नदी का उद्गम स्थल बारालाचा दर्रे के निकट से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कोयला प्रचुर मात्रा में किस प्रकार का पाया जाता है? गोंडवाना कोयला भारत में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, गोंडवाना कोयला। नेक्स्ट क्वेश्चन, रवांडा की राजधानी कहाँ पर है? किगाली है। रवांडा की राजधानी किगाली है। अगला क्वेश्चन, माउंट एटना किस पर्वतमाला में स्थित है? माउंट एटना सिसिली पर्वतमाला में स्थित है और ये इटली देश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलिया किस नदी के किनारे सबसे घना बसा है? मरे डार्लिंग नदी के किनारे बसा है। ऑस्ट्रेलिया मरे डार्लिंग नदी के किनारे बसा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रीनलैंड की खोज किसने की थी? रॉबर्ट प्यारी ने ग्रीनलैंड की खोज की थी, रॉबर्ट प्यारे ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? साल्टो एंजल जो कि वेनेजुएला देश में है, सबसे ऊंचा जलप्रपात है, दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात है साल्टो एंजल जलप्रपात। नेक्स्ट क्वेश्चन, डोडोमा किस देश की राजधानी है? तंजानिया की राजधानी है डोडोमा, तंजानिया देश की राजधानी है। अगला क्वेश्चन, युगांडा की राजधानी क्या है? युगांडा की राजधानी है कंपाला, कंपाला युगांडा की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन पृथ्वी से सूर्य की दूरी न्यूनतम होती है? तीन जनवरी को पृथ्वी से सूर्य की दूरी न्यूनतम होती है, तीन जनवरी को, और इस घटना को कहते हैं उपसौर की घटना। इस घटना को कौन सी घटना कहते हैं? उपसौर की घटना कहते हैं। उपसौर की घटना के समय पृथ्वी से सूर्य की दूरी न्यूनतम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होती है? भूमध्य रेखा पर होती है। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी भूमध्य रेखा पर होती है। अगला क्वेश्चन, दहाड़िता चालीसा यानी कि रोअरिंग फोर्टीज क्या है? पछुआ पवनें होती हैं। दहाड़िता चालीसा पछुआ पवनें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, माओरी जनजाति का निवास कहाँ है? न्यूजीलैंड में है। माओरी जनजाति का निवास स्थान न्यूजीलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुंगभद्रा तथा भीमा नदियाँ किसकी, किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं। तुंगभद्रा और भीमा नदियाँ कृष्णा की सहायक नदियाँ हैं। अगला क्वेश्चन, छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? पारसनाथ है। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी है पारसनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी नहर परियोजना कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना, जिसे राजस्थान नहर परियोजना के नाम से भी जाना जाता है, भारत की सबसे बड़ी परियोजना है, बड़ी नहर परियोजना है और ये राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाखड़ा नंगल परियोजना में मानव निर्मित झील को किस नाम से जाना जाता है? गोविंद सागर के नाम से जाना जाता है। मानव निर्मित झील को गोविंद सागर के नाम से जाना जाता है। दोस्तों हमने अपनी E-Book लॉन्च कर दी है GK संजीवनी। इस E-Book की खास बात यह है दोस्तों कि इसमें आपको इतिहास, संविधान, भूगोल, अर्थशास्त्र और सामान्य विज्ञान के 3500 प्लस क्वेश्चनों का सार संग्रह मिलेगा। ये E-Book आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो इस E-Book को बाय कर सकते हैं दोस्तों। इसका प्राइस मात्र 89 रुपये है, नवासी रुपये है। इसका प्राइस इतना कम इसलिए रखा गया है कि इसे आपको सभी बाय कर सकते हैं। नवासी रुपये है इस E-Book का प्राइस। इसे बाय करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का पोर्टल खुलेगा और यहाँ पर आप बाय नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको अपना first name, last name, email ID और अपना मोबाइल नंबर डालना है। देन उसके बाद में रिव्यू एंड पे पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में पेमेंट का ऑप्शन खुलेगा। यहाँ पर आप UPI, credit card, debit card, net banking और वेब वॉलेट्स किसी भी तरीके से आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट की सभी सुविधाएं उपलब्ध हैं।
पेमेंट करते ही आपको E-Book मिल जाएगी, आप उसे लोड कर सकते हैं। तो इस E-Book को आप ज़रूर बाय करिएगा। आप सभी कह रहे थे कि हमें पीडीएफ चाहिए, तो E-Book आगे, इस E-Book को आप ज़रूर बाय करिएगा। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस ग्रह को लाल तारा यानी कि रेड स्टार की संज्ञा दी जाती है? मंगल ग्रह को लाल तारा रेड स्टार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तरी अमेरिका में स्थित माउंट मैकले किस पर्वत की चोटी है? माउंट मैकले राकीज पर्वत की चोटी है। राकीज पर्वत की चोटी है माउंट मैकले और ये उत्तरी अमेरिका में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीदरलैंड में समुद्र से लिए गए भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? पोल्डर के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, भारत की सर्वाधिक गहरी खान कौन सी है? कोलार की खान भारत की सर्वाधिक गहरी खान है और ये कर्नाटक राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अंतरिक्ष शोध संस्थान इसरो कहाँ पर स्थित है? तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पर स्थित है? बेंगलुरु में है, कर्नाटक के बेंगलुरु शहर में। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय जलमार्ग दो किसको जोड़ता है? धुबरी और सदिया को जोड़ता है। राष्ट्रीय जलमार्ग दो धुबरी और सदिया को आपस में जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में मौसम मानचित्र बनाने का प्रमुख कार्यालय किस नगर में स्थित है? पुणे नगर में स्थित है। देश में मौसम मानचित्र बनाने का प्रमुख कार्यालय, प्रमुख हेड ऑफिस कहां पर स्थित है? पुणे में स्थित है, महाराष्ट्र के पुणे शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मचकुंड जल विद्युत परियोजना किन राज्यों का संयुक्त उपक्रम है? ओडिशा और आंध्र प्रदेश का संयुक्त उपक्रम है। ओडिशा और आंध्र प्रदेश की संयुक्त परियोजना है मचकुंड जल विद्युत परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड में हिमालय का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? नंदा देवी है। नंदा देवी पर्वत उत्तराखंड में हिमालय का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। अगला क्वेश्चन, भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य कौन सा है? गोवा भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य है और गोवा को आज़ादी कब मिली पुर्तगालियों के द्वारा? उन्नीस सौ सत्तासी में, 1987 में गोवा को पुर्तगालियों के द्वारा आज़ादी मिली। नेक्स्ट क्वेश्चन, बृहद ज्वार उस समय आता है जब पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य एक सीधी रेखा में होते हैं, तब बृहद ज्वार आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिणी अमेरिका का कौन सा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है? ब्राजील है। ब्राजील दक्षिणी अमेरिका का सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन, मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले सेल के छोटे टुकड़ों के समूहों को क्या कहते हैं? क्षुद्र ग्रह कहा जाता है, एस्टेरॉयड्स कहते हैं। अगला क्वेश्चन, अलमाटी बांध किस नदी पर है? अलमाटी बांध चंबल नदी पर है। चंबल नदी पर स्थित है अलमाटी बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर और गांधी सागर जलाशयों का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो किस नदी पर किया गया है? चंबल नदी पर किया गया है। जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर और गांधी सागर जलाशयों का निर्माण चंबल नदी पर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोजिला दर्रा किन किन को जोड़ता है? लेह और श्रीनगर को जोड़ता है जोजिला दर्रा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एस्किमो लोगों द्वारा टुंड्रा क्षेत्र में बर्फ की सहायता से बनाए गए गोलाकार आवासों को क्या कहा जाता है? इग्लू कहते हैं। एस्किमो लोगों के घरों को इग्लू कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नदियों के ज्वरंत मुख में कीचड़ वाले किनारों के साथ साथ हल्की हल्की जैतून रंग की वनस्पति और श्वसन मूल वाले ज्वारीय वन को क्या कहा जाता है? गरान कहते हैं, मैंग्रोव कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बम्बकूप कहाँ पाए जाते हैं? अवसादी शैल में पाए जाते हैं। बम्बकूप अवसादी शैल में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, हूवर बांध किस नदी पर बनाया गया है? कोलोरेडो नदी पर बनाया गया है और ये अमेरिका की नदी है। अमेरिका की कोलोरेडो नदी पर हूवर बांध बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेस्ट बैंक नामक क्षेत्र किस नदी के पश्चिम में स्थित भू क्षेत्र है? जॉर्डन नदी के पश्चिम में स्थित भू क्षेत्र है। वेस्ट बैंक जॉर्डन नदी के पश्चिम में स्थित भू क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन, विश्व की सबसे शांत सीमा रेखा के रूप में मानी जाने वाली उनचास डिग्री समांतर अक्षांश रेखा किन दो देशों को अलग करती है? संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा को अलग करती है उनचास डिग्री समांतर अक्षांश रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओबरा परियोजना, ओबरा प्रोजेक्ट किस राज्य की ताप विद्युत परियोजना है? उत्तर प्रदेश की ताप विद्युत परियोजना है ओबरा प्रोजेक्ट, उत्तर प्रदेश राज्य की ताप विद्युत परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में ट्यूलिप की खेती सर्वाधिक प्रसिद्ध है? नीदरलैंड में ट्यूलिप की खेती सर्वाधिक प्रसिद्ध है, नीदरलैंड देश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र की स्थापना कब और कहां पर की गई थी? 1902 ईस्वी में शिवा समुद्र में कावेरी नदी पर प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र की स्थापना की गई थी 1902 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंसा सिंगी नामक जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? भैंसा सिंगी नामक जनजाति भारत के नागालैंड राज्य में पाई जाती है, नागालैंड राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम किस राज्य में स्थित है? मेघालय में स्थित है मासिनराम, मेघालय में स्थित है। चेरापूंजी मेघालय में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दंडकारण्य प्रोजेक्ट छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? बस्तर में स्थित है, छत्तीसगढ़ के बस्तर में स्थित है दंडकारण्य प्रोजेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? भारत का सातवां स्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि से, भारत का सातवां स्थान है विश्व में। और क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश है रूस। रूस विश्व का सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? 2.42% है। विश्व के क्षेत्रफल का 2.42% है भारत का क्षेत्रफल। अगला क्वेश्चन, भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? 17.7% है। भारत की जनसंख्या विश्व की कुल जनसंख्या का 17.7% है। अगला क्वेश्चन, भारत की असल सीमा की लंबाई कितनी है? असल सीमा की लंबाई कितनी है? 15,200 किलोमीटर है भारत की कुल असल सीमा की लंबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के मुख्य भूमि के तटीय भाग की लंबाई कितनी है? इकसठ सौ किलोमीटर है। मुख्य भूमि के तटीय भूभाग की लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संपूर्ण तटीय भाग की लंबाई द्वीप समूहों सहित कितनी है? द्वीप समूहों सहित अगर बात करें तो 7,516.5 किलोमीटर है। भारत की कुल तटीय भूभाग की लंबाई 7,516.5 किलोमीटर है और भारत के कुल 9 राज्य हैं जो तटीय भाग से जुड़े हैं, तटीय भाग से लगते हैं। अगला क्वेश्चन, भारत की असल सीमा कितने देशों के साथ लगती है? 7 देशों के साथ भारत की असल सीमा लगती है। बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भूटान। यहाँ पर पाकिस्तान 2 बार हो गया है, म्यांमार हो जाएगा। म्यांमार के साथ भी भारत की असल सीमा लगती है, म्यांमार के साथ भी भारत की असल सीमा लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की जलीय सीमा कितने देशों के साथ मिलती है? 7 देशों के साथ भारत की जलीय सीमा मिलती है। पाकिस्तान, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, इंडोनेशिया और थाईलैंड के साथ भारत की जलीय सीमा लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की जल एवं स्थल दोनों सीमाएं कितने देशों के साथ मिलती हैं? 3 देशों के साथ भारत की जल और स्थल दोनों सीमाएं मिलती हैं। 3 देश कौन से हैं? बांग्लादेश, म्यांमार और पाकिस्तान हैं, जिनके साथ भारत की जल और स्थल दोनों सीमाएं मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा काल किस राज्य में स्थित है? लद्दाख राज्य में स्थित है इंदिरा काल। इंदिरा काल भारत का सबसे उत्तरी बिंदु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु का नाम क्या है? सबसे पश्चिमी बिंदु भारत का गुहार मोती है। यहाँ पर गुहार मोती होगा। गुहार मोती भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु है और ये कहाँ पर है? गुजरात राज्य में है। गुहार मोती भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु है और ये गुजरात राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे पूर्वी बिंदु का नाम क्या है? किबिथू भारत का सबसे पूर्वी बिंदु है किबिथू, और ये कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। किबिथू अगर पूछा जाए कहाँ पर है तो अरुणाचल प्रदेश राज्य में है, जो भारत का सबसे पूर्वी बिंदु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलाबा पॉइंट कहाँ पर स्थित है? मुंबई में स्थित है, महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है कोलाबा पॉइंट।
अगला क्वेश्चन, पॉइंट कालीमेरे किस राज्य में स्थित है? पॉइंट कालीमेरे तमिलनाडु राज्य में स्थित है। तमिलनाडु राज्य में स्थित है point Calimere. Next question, McMahon रेखा कब निर्धारित की गई थी? मैकमोहन रेखा 1914 ईस्वी में शिमला समझौता के द्वारा मैकमोहन रेखा निर्धारित की गई थी भारत और चीन के बीच। भारत और चीन के बीच मैकमोहन रेखा निर्धारित की गई थी 1914 में शिमला समझौता के द्वारा भारत और चीन के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडक्लिफ रेखा का निर्धारण कब किया गया था? 15 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को सर जी रेडक्लिफ के द्वारा रेडक्लिफ रेखा का निर्धारण किया गया था भारत और पाकिस्तान के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का निकटतम यहाँ पर समुद्री होगा दोस्तों, भारत का निकटतम समुद्री पड़ोसी देश कौन सा है? सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश श्रीलंका है। श्रीलंका भारत का सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्क रेखा भारत के किस भाग से होकर गुजरती है? भारत के मध्य से होकर गुजरती है कर्क रेखा और भारत के कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है। राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, इन कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा, भारत से होकर गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय उपमहाद्वीप में कौन-कौन से देश सम्मिलित हैं? भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल और भूटान देश भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित देश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गुजरात के बाद किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? आंध्र प्रदेश की तटरेखा लंबी है। गुजरात के बाद आंध्र प्रदेश की तटरेखा सबसे लंबी है और सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य गोवा है। गोवा सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं? कुल नौ राज्य हैं जो भारत के तटरेखा से लगे हैं, नौ राज्य हैं। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य या यूटी कौन से हैं? भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन से हैं? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, राजस्थान और गुजरात राज्य हैं जो पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करते हैं। जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, राजस्थान और गुजरात राज्य हैं। दोस्तों GK संजीवनी E-Book को आप ज़रूर बाय करिएगा। इस E-Book को आप बाय कर सकते हैं सिर्फ एट्टी नाइन रुपये में, नवासी रुपये इस बुक का प्राइस है, तो आप इसे ईजिली बाय कर सकते हैं। इस E-Book का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके आप इजीली इस E-Book को बाय कर सकते हैं। सो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसके नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसे लगी और ऐसी और भी वीडियो चाहिए या फिर जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।